हेलो बच्चो देखिए इस से पहले वाले वीडियो पे हमने देखा था कि अपेंडिकुलर में टोटल 126 हड्डिया होती है बिल्कुल होती है अपेंडिकुलर में 126 हड्डि होती है जिसमें से 60 हड्डि हमारे हैंड की हो गई और 60 हड्डि हमारे पैरों में हो गई लेकिन आप से कहा था कि मैं आपको सारी 206 हड्डियों के बारे में बताऊंगी है ना अब आपको बताती हूं भाई यह नहीं जाएंगी नहीं आप चिंता मत करिए यहा देखिए जागों और पेट के बीच के छेतर को फ्होनी छेतर कहा चाता है मतलब जो हमारी जांक और हमारा ये पेट का जो निचला हिस्सा होता है ये जो जोईंस होते हैं इसे हम भाशा में कहते हैं कूले की हड़ी है यहां होती है उसको हम कहते हैं पैल्विक ग्रडल क्या कहते हैं पैल्विक ग्रडल क्या होता है जब हम बैठते हैं उठते हैं या ब पटलिक मसल्स पर जाना असर पड़ता है इनकी संख्या होती है इतनी होती है तो मिली अगा हम reach 20 हमारे हड्डियां हो गई कि दो हमें मिल्या ये नहां की संख्या होती है दो अगरों से ज度ड़ा रहता है इनको फिजो स्माधिते हैं करें इस बावल जोड़ा को पत्ली होती है लोगाज फीलेखा स्पीछ और पैल्विक पर जोर पड़ता है और निचली हट्डी पर भी जोर पड़ता है और यहां बात है अगों को जोडने वाली जो होती है वो पैल्विक बोन होती है इसको हम कूले की हड़ी भी कहते हैं शोडी मेतला भी कहते हैं इनकी संख्या दो होती है मेल में होते हैं पतले और फीमेल्स में होते हैं चोडे इसलिए फीमेल्स की कमा थोड़ी सी मोटी होती है और शादी के बाद तो और मोटी हो जाती और बच्चों के बाद भी और अच्छी खासी मोटी हो जाती है तो यह होती है फीमेल में चौड़ी और में में होती है पतली इन्हें हम क्या कहते है पैल्वी ग्रड़ल भी